नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, rajsthan ptet collage allotment 2024 को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी अपडेट है दोस्तों। ptet collage allotment की 20,000 सीटें खाली बची हुई हैं। जी हाँ दोस्तों, 20,000 से ज़्यादा सीटें अभी भी खाली बची हुई हैं। कुछ सीटें बढ़ गई हैं दोस्तों बी.एड कॉलेजों में, और इसीलिए दोस्तों जो नए विद्यार्थी हैं जिन्होंने अभी तक बिल्कुल भी काउंसलिंग नहीं कराई थी, पेपर दिया था, अच्छे नंबर आए हैं, लेकिन उन्होंने दोस्तों पीटीटी के लिए काउंसलिंग नहीं कराई थी क्योंकि उन्होंने bstc का पेपर दिया था। लेकिन अब वो चाहते हैं कि वो पीटीटी में शामिल हों। उनके लिए अंतिम मौका दिया गया है क्योंकि सीटें ज़्यादा खाली होने की वजह से बोर्ड की तरफ से अंतिम मौका है दोस्तों। पीटीटी में 20,000 से ज़्यादा सीटें अभी खाली हैं। कॉलेज कैसे बदल सकते हैं और थर्ड लिस्ट को लेकर बात करेंगे, थर्ड लिस्ट कब आएगी और थर्ड लिस्ट की क्या Cut-off रहेगी, कौन-कौन करा सकता है काउंसलिंग, जो नया कैलेंडर जारी किया गया है उसमें कौन-कौन काउंसलिंग करा सकता है। काउंसलिंग से पहले त्रुटि सुधार का मौका भी दिया गया है, यानी कि अगर आपके फॉर्म में कोई गलती है, जैसे कोई नई विद्यार्थी शामिल होना चाहता है लेकिन उनके फॉर्म में कोई गलती इसलिए वो डर रहे हैं काउंसलिंग कराने से, तो उनको त्रुटि सुधार का मौका दिया गया। ये पांचवी बार ऐसा मौका है कि दोस्तों करेक्शन का मौका दिया गया, इससे पहले 4 बार करेक्शन का मौका मिल चुका है, पांचवी बार तो करेक्शन का मौका दिया है। पूरी जानकारी आपके साथ शेयर करूंगा, वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देख लेना। साथ में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। पीटीटी काउंसलिंग से पहले मिलेगा त्रुटि सुधार का मौका। ऑनलाइन विकल्प 19 अगस्त तक भरे जाएंगे। 18 और 19 अगस्त को दो दिन ही दोस्तों आपकी काउंसलिंग चलेगी और इसके बाद आपको इसमें कॉलेज भरनी होगी, यानी कि फीस जमा कराने के लिए 2 दिन का समय मिलेगा। तो राज्य के 942 बी.एड कॉलेजों में प्रथम काउंसलिंग के बाद भी 20,000 सीटें खाली बची हुई हैं। रिक्त सीटों में 2 वर्षीय बी.एड कोर्स की 12,000 और बीए बीएड की 2,000 और बीएससी बीएड की 6,000 सीटें खाली हैं। तो दोस्तों लगातार सीटें खाली चल रही हैं। रिक्त सीटों को बढ़ाने के लिए नोडल एजेंसी बर्धमान महावीर खुले विश्वविद्यालय कोटा ने सेकंड काउंसलिंग का शेड्यूल घोषित कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, जो सीटें हैं वो बड़ी हैं आपकी। आपको बता दूं पहले 7,000 सीटें खाली थी 2 वर्षीय बी.एड में, लेकिन अब 12,000 सीटें हो चुकी हैं, यानी कि 5,000 सीटें सीधी सीधी बढ़ गई हैं दोस्तों। इसीलिए बोर्ड ने नया शेड्यूल जारी किया है और आपको मौका दिया गया है कि अगर आप शामिल होना चाहते हैं, जो नए विद्यार्थी हैं वो भी शामिल हो सकते हैं। देखिए पहले तो 500 रुपये शुल्क देकर 14 से 15 अगस्त तक आप अपनी जो है कोई सुधार करा सकते हैं, करेक्शन। इसके बाद अठारह व उन्नीस तारीख, अठारह तारीख से उन्नीस तारीख तक फीस जमा होगी और 22 तारीख तक आप कॉलेज भर सकते हैं। आवंटित कॉलेज की सूचना 25 अगस्त को आएगी, यानी कि दोस्तों जो कॉलेज आएंगी वो 25 तारीख को लिस्ट जारी होगी। और जिस प्रकार से सीटें खाली चल रही हैं, आपको बता दूं चौथी लिस्ट भी इस साल आ सकती है क्योंकि सीटें अभी बहुत ज़्यादा खाली हैं दोस्तों। कॉलेज में रिक्त सीटों की संख्या 19 अगस्त को होगी अपलोड। 19 अगस्त को दोस्तों आपकी लिस्ट भी जारी कर दी जाएगी कि किस कॉलेज में कितनी सीटें खाली हैं। तो 19 अगस्त से ही कॉलेज भरनी होंगी आपको, तो उसी दिन सूचना भी आ जाएगी। तो दोस्तों अगर काउंसलिंग कराना चाहते हैं, नए विद्यार्थियों को भी मौका दिया गया है, और जो नए कॉलेज बढ़े हैं, जो काउंसलिंग कराएँगे विद्यार्थी, उनको नए महाविद्यालय का विकल्प भी भरना होगा। बीएड कॉलेजों की रिक्त सीटों में सेकंड काउंसलिंग का शेड्यूल घोषित कर दिया गया है। और पूर्व में जिन विद्यार्थियों ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया था पाँच हज़ार रुपये देकर, उनको भी बोर्ड ने अवसर दिया है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं कि जिन्होंने पहले रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाए थे काउंसलिंग के लिए, उनको भी बोर्ड ने मौका दिया है। ऑफिशियली वेबसाइट पर चलते हैं दोस्तों, वहाँ पर क्या अपडेट है पीटीटी को लेकर, चलिए एक बार वो भी देख लेती हैं। तो दोस्तों अगर आप ऑफिशियली वेबसाइट पे आ गए तो देख सकते हैं साइट को अपडेट किया गया है। यहाँ पर रेड कलर में एक नया नोटिस आया है, ऑनलाइन त्रुटि सुधार एवं द्वितीय काउंसलिंग के लिए निर्देश एवं शेड्यूल। तो दोस्तों जो कैलेंडर मैंने आपको कल दिखाया था उसको आज यहाँ पर अपडेट किया गया है रीशेड्यूल के तहत। एक बार मैं आपको और अच्छे से समझा देता हूँ कि कौन-कौन विद्यार्थी इसमें शामिल हो सकता है काउंसलिंग में। देखिए, सबसे पहले तो द्वितीय काउंसलिंग के लिए अगर आपसे कोई फॉर्म में गलती है तो पाँच सौ रुपये शुल्क देने के बाद आप फॉर्म में गलती का सुधार करा सकते हो, पाँच सौ रुपये शुल्क लगेगा। और चौदह तारीख आज से कल पंद्रह अगस्त, इन दो दिन करेक्शन चलेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपकी द्वितीय काउंसलिंग हेतु ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, यानी कि जो नए विद्यार्थी जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाए थे उनको पाँच हज़ार रुपये देकर रजिस्ट्रेशन का मौका मिलेगा उन्नीस तारीख तक, अठारह व उन्नीस तारीख को दो दिन का मौका मिलेगा। इसके बाद दोस्तों होगी आपकी महाविद्यालय चयन हेतु ऑनलाइन विकल्प बनना। तो ऑनलाइन विकल्प दोस्तों नए विद्यार्थी भी भरेंगे और पुराने विद्यार्थी भी भरेंगे। पुराने कौन से विद्यार्थी भरेंगे? पुराने वही विद्यार्थी भरेंगे जिनको पहली लिस्ट में कॉलेज मिल गई थी लेकिन दोबारा से रीचॉइस भरी और दूसरी लिस्ट में कॉलेज नहीं मिल पाई। सिर्फ वही विद्यार्थी इसमें कॉलेज भर सकते हैं, वही विद्यार्थी कॉलेज अपवर्ड मूवमेंट भी करा सकते हैं, क्योंकि वो एक तरह से अपवर्ड मूवमेंट ही हो जाए, क्योंकि उनको पहली लिस्ट में कॉलेज मिल गई थी और दूसरी में नहीं मिली है, तो वही विद्यार्थी अपवर्ड मूवमेंट कराने के यहाँ पर दोस्तों या कॉलेज भरने के योग्य हैं। और बाकी कोई भी विद्यार्थी कॉलेज नहीं भर सकता है, जैसे कि सेकंड लिस्ट में कॉलेज मिली है। और अगर आपने फ़ीस जमा करा दी है दोस्तों तो आपको फ़ीस भी जमा नहीं करानी होगी पहली लिस्ट में। हालांकि कुछ विद्यार्थी ऐसे भी थे दोस्तों कि जिन्हों की पहली लिस्ट में कॉलेज मिल गई थी लेकिन रिपोर्टिंग नहीं करा पाए थे, और वो भी दोस्तों कॉलेज भर सकते हैं, उनको कॉलेज मिलेगी तो उनको फ़ीस जमा करानी होगी और कॉलेज में रिपोर्टिंग करानी होगी। तो ये ये विद्यार्थी हैं जो इसमें दोस्तों कॉलेज में आपके दोस्तों काउंसलिंग है वो करा सकते हैं। पाँच हज़ार रुपये उनको जमा नहीं कराने, जिनको पहले रजिस्ट्रेशन हो चुका है उनको सिर्फ कॉलेज भरनी है। ये है दोस्तों जानकारी। प्रथम काउंसलिंग में आवंटित महाविद्यालय किसी कारण रिपोर्टिंग नहीं करा पाए थे वह द्वितीय काउंसलिंग में शामिल हो सकते हैं। यहाँ पर साफ तौर पर लिखा है कौन कौन शामिल हो सकते हैं। वह अभ्यर्थी आवेदन पत्र में कोई गलती थी, त्रुटि के कारण प्रवेश से वंचित रह गए थे, या फिर उनका रिजल्ट नहीं आ पाया था, फर्स्ट जो फर्स्ट लिस्ट में कॉलेज मिल गई थी या दूसरी लिस्ट में कॉलेज मिल गई थी लेकिन उनका जो है कॉलेज का रिजल्ट नहीं आया था, इस वजह से एडमिशन नहीं हो सका। तो ऐसे सभी विद्यार्थी इसमें शामिल हो सकते हैं। इस काउंसलिंग में वह अभ्यर्थी भी पात्र होंगे जिन्हें प्रथम काउंसलिंग के दौरान चॉइस रिफिलिंग पूर्व चॉइस यथावत रखने के उपरांत कोई महाविद्यालय कॉलेज आवंटित नहीं है, वो भी इसमें शामिल हो सकते हैं। द्वितीय काउंसलिंग में शामिल होने हेतु नवीन महाविद्यालय विकल्प भरना होगा। आपको जो नए कॉलेज बढ़े हैं, पाँच हज़ार से ज़्यादा सीटें बढ़ी हैं दोस्तों, काफ़ी सारी सीटें बढ़ गई हैं आपकी। तो आपको जब उसमें काउंसलिंग कराओगे तो नए कॉलेजों को भी भरना होगा। अब नए कॉलेजों की सूचना कब आएगी? तो नए जो कॉलेज बढ़े हैं ना, उनकी सूचना उन्नीस तारीख को आएगी और उन्नीस तारीख से बाईस तारीख के बीच में कॉलेज भरी जाएगी। तो आशा आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे दोस्तों, मैं आपको जो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, इस प्रकार से पूरा प्रोसेस रहेगा और 25 तारीख को आपकी लिस्ट आएगी। दे सकते हैं महाविद्यालय आवंटन की सूचना 25 तारीख को होगी, यानी कि 25 तारीख को लिस्ट आ जाएगी तीसरी। अगर तीसरी लिस्ट में भी आपकी सीटें नहीं भरी जाती तो चौथी आएगी, चौथी में भी नहीं भरी जाती तो पाँचवीं आएगी। लिस्ट जब तक कॉलेज नहीं भरी जाती सीटें, तब तक लिस्ट आती रहती है। और बोर्ड अब इसमें नए विद्यार्थियों को मौका देगा तो आपको बता दूं इसमें काफ़ी सारे नए विद्यार्थी शामिल हो जाएंगे, क्योंकि कुछ विद्यार्थी ऐसे थे जो जिनको BSTC में नंबर आने की पूरी उम्मीद थी, लेकिन कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई जाने की वजह से अब वो बी एड में काउंसलिंग कराना चाहते थे। तो उनके लिए दोस्तों ये अच्छी अपडेट है, क्योंकि उनके दोनों में अच्छे नंबर आ रहे थे और बी एड की Cut-off BSTC की अपेक्षा बहुत कम रहती है, तीन सौ तक कॉलेज मिल जाती है, तीन सौ साढ़े तीन सौ पर फर्स्ट चॉइस मिल जाती है आपको। तो दोस्तों ये है पूरी जानकारी। आज आप त्रुटि सुधार करा सकते हैं चौदह तारीख और पंद्रह अगस्त को, ये दो दिन का मौका आपको करेक्शन का है। फिर आपकी काउंसलिंग शुरू हो जाएगी अठारह तारीख से उन्नीस तारीख तक नए छात्रों को रजिस्ट्रेशन का मौका मिलेगा और उन्नीस तारीख से और बाईस तारीख तक कॉलेज विकल्प भरना होगा। कॉलेज के विकल्प कौन कौन भर सकता है, कौन कौन चेंज कर सकता है कॉलेज, वो जानकारी मैंने आपको दे दी है। कट ऑफ देखिए पाँच हज़ार सीटें बढ़ गई हैं तो कट ऑफ तो स्वाभाविक सी बात है कम होगी, लेकिन आपको बता दूं इसमें नए विद्यार्थी भी शामिल हो जाएंगे, नए विद्यार्थियों को मौका दिया गया है। तो हालांकि नए विद्यार्थी इतने नहीं हैं, फिर भी दोस्तों इसमें लगभग आपके एक से दो हज़ार विद्यार्थी नए काउंसलिंग कराएंगे, क्योंकि काफ़ी सारे विद्यार्थी उन्होंने B Ed B S T C दोनों का पेपर दिया था और दोनों में अच्छा स्कोर भी था, लेकिन B B S T C cut off इस साल काफ़ी ज़्यादा हाई चली गई है। तो दोस्तों अभी बीस हज़ार सीटें हैं, सीटें बढ़ी हैं, हालांकि BSTC में अभी सीटें नहीं बढ़ाई गई हैं, उम्मीद थी कि BSTC में सीटें बढ़ जाएंगी। BSTC की अपडेट भी जल्दी आने वाली चैनल पर, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना।